Hello everyone, welcome to teachers Adda 24/7। Teachers Adda247 YouTube channel पर आप सभी का वेलकम है, आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सभी? सभी भाई एक बार कमेंट करके बताएंगे क्या हाल चाल है आप सभी की। तो आप सभी को गुड मॉर्निंग, आप सभी को राम राम, राधे श्याम, सत श्री अकाल, वेलकम, स्वागत है आप सभी का teachers adda पर, आप सभी का वेलकम है। तो थोड़ी सी क्लास लेट होगी, सात मिनट के लिए क्लास लेट हो गई, उसके लिए मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ। थोड़ी सी एक टेक्निकली प्रॉब्लम थी, थोड़ा सा कैमरा काम नहीं कर रहा था, इसकी वजह से थोड़ी सी क्लास लेट हो गई। बट चलिए अब हम सेशन की शुरुआत करेंगे। और आपको पता है कि हम जिस टॉपिक को लेकर के बात कर रहे थे वो हमारा टॉपिक था delhi sultanate। टॉपिक का नाम क्या था? टॉपिक का नाम था delhi sultanate। और इस delhi sultanate को लेकर के हम बात कर रहे थे। और मैंने आपको ये भी बताया था कल की क्लास में delhi sultanate के बारे में, जब मैं आपको पढ़ा रहा था तो मैंने आपको बताया था कि 1206 से लेकर के और 1526 तक, 1206 से लेकर के 1526 तक जो शासन है वो delhi sultanate का शासन है, आप जानते हैं। और इस delhi sultanate में मैंने आपको बताया था कि इसकी जो शुरुआत हो रही है वो शुरुआत इसकी हो रही है यहां पर 1206 में। कहां पर हो रही है? ये थोड़ा सा ये दिक्कत थी, थोड़ा सा बोर्ड हैंग कर रहा है देखिए अभी, लेकिन अब ठीक हो जाएगा, है ना। तो मैंने आपको बताया था कि 1206 में कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा, किसके द्वारा दोस्तों? कुतुबुद्दीन ऐबक, कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा इस delhi sultanate की स्थापना की गई, आप जानते हैं। और मैं अगर बता दूं लास्ट में 1526 में, या मैं पूरी डेट भी अगर आपके लिए लिख दूं तो 21 अप्रैल 1526 को एक युद्ध हो रहा है, जिस युद्ध का नाम है पानीपत का प्रथम युद्ध। क्या नाम है साथी? पानीपत का प्रथम युद्ध। और आप जानते हैं कि इस पानीपत का जो प्रथम युद्ध हुआ ये हुआ जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुआ। और ये इब्राहिम लोदी कौन है? ये लोदी वंश का अंतिम शासक है इब्राहिम लोदी। और इसमें हार किसकी हो रही है? इब्राहिम लोदी की हार हुई। और भारत में किसकी स्थापना हुई? भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना हुई। किसकी स्थापना हुई भारत में? तो भारत में जो है मुगल साम्राज्य की स्थापना हुई। क्योंकि आप जानते हैं यहां पर 1206 में मोहम्मद गौरी की मृत्यु हो जाती है। किसकी? मोहम्मद गौरी की मृत्यु हो जाती है। और उसी मोहम्मद गौरी का एक दास है, जिस दास का नाम है कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक। तो मैंने आपको बताया था कि इसकी शुरुआत कैसे हुई और इस delhi sultanate का अंत कैसे हुआ, और कुल मिलाकर के 320 वर्ष तक जो शासन है वो शासन रहा है किसका? delhi sultanate का शासन जो रहा है वो 320 वर्ष तक रहा है। आप इस बात को जानते भी हैं और आप इस बात को यहां पर समझते भी हैं दोस्तों।
अब जहां तक हम बात कर रहे थे, मैंने आपको कल की क्लास में बताया था कि कुछ पांच वंश हमें इसमें देखने को मिलते हैं, जिसमें नंबर एक हमें देखने को मिलता है गुलाम वंश। कौन सा? गुलाम वंश। नंबर दो हमें देखने को मिलता है जिसको हम कहते हैं खिलजी वंश। नंबर तीन जो हमें देखने को मिलता है वो हमें देखने को मिलता है तुगलक वंश। और नंबर चार जो हमें देखने को मिलता है वो हमें देखने को मिलता है सैयद वंश। और नंबर पांच हमें देखने को मिलता है लोधी वंश। कौन सा भैया? लोधी वंश। तो delhi sultanate में कुल मिलाकर के ये पांच शासन हुए और इन्हीं पांच शासन में से जो पहला शासन था गुलाम वंश, जो 1206 से लेकर के 1290 तक इसने शासन किया और कुल मिलाकर के 11 शासक हुए इसमें। कितने शासक हुए? 11 शासक हुए। और उन्हीं 11 शासकों में से जो दो शासक मैंने कल आपको कराए थे, मैंने कल आपको बताया था कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में बताया था। किसके बारे में बताया था? कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में बताया था। उसका पुत्र जो पूरी तरीके से आराम है भैया, आराम में रहता था, नाम भी था आराम शाह। उसके बाद जो बदायूं का गवर्नर है इल्तुतमिश, इल्तुतमिश के बारे में हमको पढ़ना था और इल्तुतमिश तक ही हमने लास्ट में यहां पर पढ़ लिया था। अब कोई समस्या हो तो एक बार कमेंट करके बता दीजिए कि हाँ जी सर यहां पर अब कोई हमें समस्या है, जल्दी से बता दीजिए फटाफट से। अब कोई अगर आपको यहां तक समस्या है तो आप मुझे जल्दी से बता सकते हैं, फटाफट से यहां पर मुझे बता सकते हैं। ठीक है भैया, एक बार बता दीजिए जल्दी से। सभी का वेलकम है, सभी का स्वागत है, सभी भाइयों का वेलकम है, सभी को गुड मॉर्निंग, सभी को नमस्कार, सभी को राम राम राधेश्याम, सभी का स्वागत है, सभी का वेलकम है। अनिल कुमार, साक्षी यादव, आर्या रिजवी, सना अंसारी, निराली पंबर, हुस्ना अंसारी, जितेंद्र, सभी का स्वागत है। मुस्तैक अंसारी, सभी का वेलकम है, सभी का स्वागत है। तो यहां पर मैंने आपको बताया था, यहां से कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं जिनके बारे में हम बात कर लेंगे, जल्दी से आप जवाब देंगे। जैसे अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए कि बताइए लाख बख्श किसको कहा जाता है, मैं आपके लिए यहां पर कुछ क्वेश्चन लिख लेता हूं। जैसे अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए, पेपर में प्रश्न पूछा जा सकता है कि बताइए लाख बख्श किसको कहा जाता है, तो आप जानते हैं कि लाख बख्श कहा जाता है कुतुबुद्दीन ऐबक को कहा जाता है। लाख बख्श क्यों कहा जाता है? क्योंकि यह लाखों का दान किया करता था। सब कुछ नोट कर लिया सर, वेरी गुड। तो बताइए जल्दी से कमेंट करते जाइए, बताइए कि पील बख्श किसको कहा जाता है, पील बख्श किसको कहा जाता है। अगर आपसे परीक्षा में पूछा जाए कि कुरान ख्वां किसे कहा जाता है, कुरान ख्वां किसे कहा जाता है। आपसे अगर प्रश्न पूछा जाए कि भारत का पहला सुल्तान कौन था? भारत का पहला सुल्तान कौन था? भारत का पहला सुल्तान कौन था? ये आपसे प्रश्न पूछा है तो जवाब दीजिए। आपसे प्रश्न पूछा जाए कि delhi sultanate का वास्तविक संस्थापक किसे कहते हैं? delhi sultanate का वास्तविक संस्थापक, रियल फाउंडर ऑफ दिल्ली सल्तनत किसको कहते हैं? आपसे प्रश्न पूछा जाए कि delhi sultanate का संस्थापक किसे कहते हैं? delhi sultanate का संस्थापक किसको कहते हैं? आपसे प्रश्न पूछा जाए कि कुतुबुद्दीन ऐबक का मकबरा कहां पर है? कुतुबुद्दीन ऐबक का मकबरा कहां पर है? यह प्रश्न आपसे पूछा जाए। आपसे प्रश्न पूछा जाए कि इल्तुतमिश का मकबरा कहां पर है? इल्तुतमिश का मकबरा कहां पर है? इल्तुतमिश का मकबरा कहां पर है? यह आपसे प्रश्न पूछा जाए। आपसे प्रश्न पूछा जाए कि इल्तुतमिश, इल्तुतमिश कहां का गवर्नर था? कहां का गवर्नर था? कहां का गवर्नर था? यह आपसे प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे जाएंगे, इनका जल्दी से जवाब दीजिए, फटाफट से जवाब दीजिए। ठीक है भैया, जल्दी से आपको इन प्रश्नों के जवाब देने हैं। आपसे अगर प्रश्न पूछा जाए भैया कि कुतुबुद्दीन ऐबक, कुतुबुद्दीन ऐबक ने, कुतुबुद्दीन ऐबक ने सुल्तान बनकर शासन, सुल्तान बनकर शासन कब किया? कब किया? ये आपको जवाब देना है। आपको जवाब देना है कि ऐबक को, ऐबक को दासता से मुक्त किसने किया? दासता से मुक्त किसने किया? आपको जवाब देना है कि कुब्बत उल इस्लाम मस्जिद, कुब्बत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण किसने किया? कुब्बत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण किसने किया? जल्दी से कमेंट करके जवाब दीजिए। आपको जवाब देना है कि अढ़ाई दिन का झोपड़ा किसने बनवाया और कहां पर है ये? अढ़ाई दिन का झोपड़ा किसने बनवाया, कहां पर है? आपको जवाब देना है कुतुब मीनार का नाम, कुतुब मीनार नाम किसके नाम पर पड़ा? किसके नाम पर पड़ा? किसके नाम पर पड़ा? जवाब दिए जल्दी से। आपको जवाब देना है कि भारत की, भारत की सबसे ऊंची मीनार कौन सी है? भारत की सबसे ऊंची मीनार कौन सी है? आपको जवाब देना है कि भारत की प्रथम मुस्लिम महिला शासिका कौन है? प्रथम मुस्लिम महिला शासिका कौन है? ये इतने सारे प्रश्न आप जवाब दे दीजिए जल्दी से, फटाफट से इनके जवाब आप जल्दी से दे दीजिए, क्या इसका आंसर हो जाएगा। बहुत बढ़िया।
कुतुबुद्दीन ऐबक के पील बख्श कहा जाता है, हाथी दान करता था। मोहन कुमार कह रहे हैं कुतुबुद्दीन ऐबक लाख बख्श, कुरान खां भी कहते हैं। सुल्तान इल्तुतमिश लाहौर का गवर्नर था, गलत जवाब है आपका, ये बदायूं का गवर्नर था, लाहौर का गवर्नर तो कुतुबुद्दीन ऐबक था, ठीक है। और दिल्ली का वास्तविक संस्थापक इल्तुतमिश है, आयरा रिजवी बिल्कुल सही है। 1210 में सुल्तान बन के शासन किया। अनिल कुमार ये भी गलत है, 1208 से लेकर के 1210 दो साल तक शासन किया था, क्योंकि 1210 में तो उसकी मृत्यु हो गई थी। आयरा रिजवी करें सुल्तान बनकर 1208 से 1210 में किया, okay. Nutan Dubey good morning sir, sorry for late, कोई दिक्कत नहीं है। Ayra Rizvi Sultan first day emperor, okay, first lady emperor Razia Sultan, ठीक है। महिपत नामदेव कह रहे हैं अढ़ाई दिन का झोपड़ा कुतुबुद्दीन ऐबक ने बना, बहुत बढ़िया है महिपत भाई। मोनू कुमार कह रहे हैं कुतुबुद्दीन कुतुब मीनार हाईएस्ट है, ठीक है, बहुत बढ़िया। चलिए अब आपको इन सब के आंसर मैं जल्दी से बता दे रहा हूँ। ये मैंने सेशन आज से स्टार्ट भी कर लिया कि मैं हम आज से क्या करेंगे, क्लास के शुरू होने के पांच मिनट तक हम कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, ऐसे ऑब्जेक्टिव वाले क्वेश्चन नहीं, बस यूं ही थ्योरेटिकल जो हमने पढ़ा है। जैसे लाख बख्श किसको कहा जाता है, तो आप जानते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक को कहा जाता है क्योंकि लाखों का दान करता था। पील बख्श इसको कहते हैं क्योंकि हाथियों का दान करता था। कुरान खां कहते हैं क्योंकि ये कुरान बड़ी सुरीली आवाज में पढ़ता था। भारत का पहला सुल्तान अगर किसी को कहेंगे तो इल्तुतमिश जो हो जाएगा वो इल्तुतमिश ही भारत का पहला सुल्तान कहलाएगा। दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक किसे कहते हैं, तो आप जानते हैं कि इल्तुतमिश को ही हम दिल्ली सल्तनत का रियल फाउंडर कहते हैं, जबकि कुतुबुद्दीन ऐबक को दिल्ली सल्तनत का संस्थापक कहते हैं। अंतर है, एक तो दिल्ली सल्तनत का संस्थापक है, एक दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक है। तो वास्तविक संस्थापक में इल्तुतमिश आ जाएगा और संस्थापक में कुतुबुद्दीन ऐबक आ जाएगा। कुतुबुद्दीन ऐबक का मकबरा कहां पर है, तो आपको पता है इसने लाहौर में अपनी राजधानी बना के रखी थी, तो लाहौर में इसका मकबरा है, आप जानते हैं वहां पर। इल्तुतमिश का मकबरा कहां पर है, तो आपको पता है दिल्ली में इल्तुतमिश का मकबरा है। और दिल्ली इल्तुतमिश कहां का गवर्नर था, तो इल्तुतमिश आपको पता है बदायूं का गवर्नर था। कहां का गवर्नर था? बदायूं का गवर्नर था। और कुतुबुद्दीन ऐबक कहां का गवर्नर था? लाहौर का गवर्नर था। कुतुबुद्दीन ऐबक ने सुल्तान बनकर के शासन कब किया, तो 1208 से लेकर के 1210 तक इसको शासन किया, क्योंकि जो महमूद, जो मोहम्मद गौरी है उसका जो भतीजा है गयासुद्दीन महमूद, उस गयासुद्दीन महमूद ने ही इसको दास्ता से मुक्त कर दिया। कुब्बतुल इस्लाम मस्जिद का निर्माण किसने किया, तो दिल्ली में है कुब्बतुल इस्लाम मस्जिद, ऐबक के द्वारा इसका निर्माण कार्य प्रारंभ, मतलब ऐबक ने बनवाया। अढ़ाई दिन का झोपड़ा हमारा कहां पर है, अजमेर में हो जाएगा, आप जानते हैं, और ऐबक ने ही इसको बनवाया। कुतुब मीनार का नाम किसके नाम पर रखा है, तो आप जानते हैं ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी एक सूफी संत थे। ख्वाजा कुतुबुद्दीन, ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, तो ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी एक सूफी संत थे, उनके नाम पर इसका नाम रखा गया। भारत की जो सबसे ऊंची मीनार है वो भी कुतुब मीनार है, लगभग 74 मीटर इसकी ऊंचाई है। भारत की प्रथम मुस्लिम महिला शासिका, तो इसका आंसर हो जाएगा Razia Sultan. क्या हो जाएगा? Razia Sultan. ठीक है, चलिए, तो ये क्वेश्चन वे हैं जो कहीं ना कहीं आपको परीक्षा में देखने के लिए मिल जाएंगे। अब आज के टॉपिक की हम शुरुआत करेंगे। आज का जो टॉपिक जैसा कि आपने देखा है, आज का हमारा टॉपिक है भैया Razia Sultan और Balban. Razia Sultan और Balban. मैंने आपको कल बताया था कि शमसी वंश में इल्तुतमिश का जो उत्तराधिकारी हुआ, उस उत्तराधिकारी का नाम था Razia Sultan. हालांकि जब 1236 ईस्वी में आप जानते हैं कि इल्तुतमिश की मृत्यु होने के बाद में, मैं यहीं से बात करूंगा, मैं यहीं से बात करूंगा कि इल्तुतमिश की मृत्यु, आप शायद जानते होंगे कि इल्तुतमिश की इसकी एक बेगम थी जिसका नाम था शाह तुर्कान। इसकी एक बेगम है जिस बेगम का नाम है शाह तुर्कान, और इसी शाह तुर्कान का एक पुत्र था जिसका नाम था रुकनुद्दीन फिरोज शाह। रुकनुद्दीन फिरोज शाह। तो इसका जो पुत्र था, शाह तुर्कान का पुत्र था जिसका नाम था रुकनुद्दीन फिरोज शाह, आप जानते हैं। और ये रुकनुद्दीन फिरोज शाही इल्तुतमिश की मृत्यु के बाद में 1236 ईस्वी में गद्दी पर बैठ गया। 1236 ईस्वी में गद्दी पर बैठा। लेकिन वास्तव में क्या है, ये रुकनुद्दीन फिरोज शाह कैसा था, आप जानते हैं कि यह एक अयोग्य शासक था। यह एक अयोग्य शासक था। क्या था? अयोग्य शासक था। यह एक अयोग्य शासक था, लेकिन क्या था कि ये अपनी माता शाह तुर्कान के संरक्षण में यानी उसकी देखरेख में गद्दी पर बैठ गया। जबकि वास्तविकता क्या थी? वास्तविकता थी कि इस इल्तुतमिश ने अपना उत्तराधिकारी, अपना उत्तराधिकारी, अपना सक्सेसर किसको नियुक्त किया था? अपनी बेटी Razia Sultan को नियुक्त किया था। किसको नियुक्त किया था? अपनी बेटी Razia Sultan को नियुक्त किया था। आप यहां पर इस बात को जानते हैं, ठीक है कि ठीक है भैया, बताइए जल्दी से, ये बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? अब, अब जब Razia Sultan के साथ में ऐसी चीजें होने लगी तो उस वो जनता के सामने आई, उसने जनता के सामने गुहार लगाई, और ऐसा delhi sultanate में पहली बार हुआ कि जनता के सहयोग से, जनता के प्रयासों के बाद जो है गद्दी पर बैठी कौन? Razia Sultan. 1236 में कुछ समय के बाद ही, और 1240 तक कालक्रम रहा किसका? Razia Sultan का। delhi sultanate में ऐसा पहली बार हो रहा है कि गद्दी पर बैठने के लिए और जनता के द्वारा प्रयास किए गए, क्योंकि इससे पहले ऐसा कभी नहीं हुआ था। लगातार क्रम से चीजें चलती जा रही हैं।
लेकिन इस बार जनता के सहयोग से जब Razia Sultan गद्दी पर बैठी, और आप शायद इस बात को जानते भी होंगे कि इस इल्तुतमिश ने, इस इल्तुतमिश ने एक संगठन बनाया था, तुर्कान ए, तुर्कान ए चालीसा, तुर्कान ए चालीसा, यानी 40 तुर्क अमीरों का एक समूह इसने बनाया था, 40 तुर्क अमीरों का एक समूह बनाया था, जिसको हम 40 तुर्क सरदार भी कहते हैं, उनका एक इसने समूह बनाया था। किसने? इल्तुतमिश ने। अब जाहिर सी बात है कि जिस देश में 40 बड़े अमीर लोग बैठे हों और उन 40 बड़े अमीर लोगों को रूल कौन कर रहा है? एक लेडी, एक महिला उन पर शासन चला रही है। और उस जमाने की मानसिकता ऐसी थी कि लोग इसको बर्दाश्त नहीं कर पा रहे थे कि एक महिला होकर के हमारे ऊपर शासन कर रही है। ये बात उन्हें थोड़ी सी अटक गई और बस सारे के सारे लोग इस बात को, इसके खिलाफ षड्यंत्र करने लगे कि किस तरीके से Razia Sultan को गद्दी से हटाया जाए। एक इतिहासकार तो यहां तक कहता है कि Razia Sultan के जैसी शासिका कोई और नहीं थी delhi sultanate में, लेकिन बस उसकी सबसे बड़ी कमी थी कि वो एक महिला थी। अगर वो एक पुरुष होती तो आज कुछ स्थितियां ही और होती, बदल गया होता, क्योंकि Razia Sultan की व्यवस्थाएं अलग थी बिल्कुल शासन करने की और भी चीजों को लेकर। चालगानिया और चालीसा बिल्कुल सही नजर लीजिए। अब इसी बात को लेकर के यहां पर कुछ क्वेश्चन बन जाते हैं, जैसे नंबर एक कि यह delhi sultanate की, यह delhi sultanate की प्रथम मुस्लिम महिला शासिका थी, प्रथम मुस्लिम महिला शासिका थी, प्रथम मुस्लिम महिला शासिका थी। यह बात को ध्यान रखिएगा, हो सकता है आपको यह बात ना पता हो कि प्रथम मुस्लिम महिला शासिका थी, लेकिन अगर आपसे यह प्रश्न पूछा जाए कि भारत की प्रथम महिला शासिका कौन है, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों कि भारत की प्रथम जो महिला शासिका है वो एक अलग है। 9वीं शताब्दी के लगभग की मैं बात बता रहा हूं। कश्मीर में एक शासिका थी, रानी दिद्दा उसका नाम था, जिसको दीदी कह के वो लोग बुलाते थे, रानी दिद्दा करके। तो वो भारत की प्रथम महिला शासिका थी, वो कश्मीर के इतिहास में आपको मैं पढ़ाऊंगा। लेकिन यह delhi sultanate की प्रथम मुस्लिम महिला शासिका थी, इसको आप याद कर लीजिएगा, यह आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, यह आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है दोस्तों, इसको आपको याद कर लेना है, इसको आपको याद कर लेना है। दूसरी बात ध्यान रखिएगा कि यह दरबार में, पॉइंट लिखिएगा कि यह दरबार में, दरबार में कुबा यानी कोट, कोमा कुलाह यानी टोपी, टोपी पहनकर आती थी, यानी जमाने में, उस जमाने में जनरली जो महिलाओं का वेशभूषा क्या था कि भाई महिलाएँ साड़ी पहन करके आएँगी, या मुस्लिम महिलाएँ जो है बुरके में आएँगी, या उन्होंने इस तरह की अपनी अपनी और व्यवस्थाएँ बनाई साहब कि वो इस तरीके से आएँगी। लेकिन Razia Sultan पुरुषों की तरह दरबार में आने लगी, यानी कोट पहन करके, टोपी लगा करके, और जो पुरुषों का परिधान था उसको पहन करके आने लगी। और आपको पता है इस्लाम तो इस बात के बिल्कुल खिलाफ रहता है। अब यह महिलाओं को लेकर के इस्लाम खिलाफ रहता है। मैं यहाँ पर इस्लाम पे कोई टिप्पणी नहीं कर रहा हूँ, बस मैं बता रहा हूँ यहाँ पर कि इस्लाम इस बात को मानता नहीं है जो ये लोग कह रहे हैं आजकल कि साहब महिलाओं को बुरखे में ही रहना होगा, महिलाओं को इस तरीके से खुले बाल वगैरह जो उनकी नीतियां हैं उसके अकॉर्डिंग नहीं रहेगा। बट यहां पर Razia Sultan ओपनली बिल्कुल कोट पहन करके, टोपी लगा करके दरबार में आ रही है। ये बात इन 40 तुर्कों को समझ नहीं आई और मामला यहीं पर हो गया। क्या इसके विरोध की बात चलने लगी। आप जानते हैं कि इस इल्तुतमिश ने एक व्यवस्था अपनाई थी जिसको हम कहते हैं इक्ता प्रणाली। इसने अपनाई थी। क्या अपनाई थी? इक्ता प्रणाली अपनाई थी किसने? इल्तुतमिश ने। तो ये पेपर में बनता है प्रश्न की इक्ता प्रणाली को किसने कहा चलाया, तो इक्ता प्रणाली को इल्तुतमिश ने शुरू किया था। उसी इक्ता प्रणाली को आगे बढ़ाते हुए, क्योंकि अब जो बदायूं का गवर्नर था इल्तुतमिश, वो तो delhi sultanate में आ गया और अब वो बदायूं की सीट खाली थी, तो ध्यान रखिएगा इसने एक व्यक्ति एतगीन को, ध्यान रखिएगा एतगीन को इसने, एतगीन को इसने बदायूं का गवर्नर नियुक्त किया, सॉरी बदायूं का, बदायूं का इक्तेदार नियुक्त किया, बदायूं का इक्तेदार नियुक्त किया। क्या किया भैया? बदायूं का इक्तेदार नियुक्त किया। यह प्रश्न में बन जाता है कि बदायूं का इक्तेदार कौन था, तो एतगीन जो था वो बदायूं का इक्तेदार नियुक्त किया, ध्यान रखिएगा। और पंजाब के भटिंडा में इसने अल्तुनिया को नियुक्त किया, ध्यान रखिएगा। क्या? अल्तुनिया को, अल्तुनिया को, अल्तुनिया को पंजाब के भटिंडा, पंजाब के भटिंडा का इक्तेदार नियुक्त किया, इक्तेदार नियुक्त किया। इस इक्तेदार को सेम आप ऐसे समझ लीजिए जैसे हमारे देश में एक है राष्ट्रपति और उसके तमाम उसको सपोर्ट करने वाले राज्यपाल अलग-अलग राज्यों में हैं, आप इस बात को जानते हैं, ऐसे मान सकते हैं, एक समझ सकते हैं केंद्र में एक राजा बैठा उसको सपोर्ट करने वाले अलग हैं। अब भैया केंद्र में यहां पर तो Razia Sultan बैठी और मोस्ट इंपोर्टेंट बात है कि जनता का सहयोग भी किसको प्राप्त है? जनता का सहयोग प्राप्त है किसको? Razia Sultan को जनता का सहयोग प्राप्त है। तो ये जो 40 तुर्क थे ये डायरेक्ट इसके खिलाफ आवाज नहीं उठा सकते थे क्योंकि सुल्तान है, जो ऑर्डर इसने दे दिया वो मानना ही पड़ेगा। अब इसका तोड़ कैसे ढूंढा जाए, तो कहते ना कि भैया जो केंद्र में व्यक्ति बैठा है जरूरी नहीं है कि जो और उसके अंडर में बैठे हैं वो उससे कमजोर हो, नहीं। यहां पर एक व्यक्ति है जिस व्यक्ति के अंदर थोड़ी सी सम्राट बनने की, सुल्तान बनने की एक थोड़ा सा एक कहते हैं ना चिंगारी पनपने लगी, और उस व्यक्ति का नाम था अल्तुनिया। क्या नाम था? अल्तुनिया जो था वो अल्तुनिया के मन में एक थोड़ी सी चिंगारी उत्पन्न हो गई भैया, क्या सुल्तान बनने की एक चिंगारी बन गई। क्यों बन गई भैया? उसकी वजह थी, उसकी वजह थी। और वो वजह क्या थी आपकी समझ में तो आ रहा नहीं, एक बार कमेंट कर दी सारे भाई, आपकी ये बात समझ में तो आ रही नहीं जो सारी सारी बातें मैं पढ़ा रहा हूं। निराली जी, आ, आशा सिंह जी, सभी को मैं देखिए सोच रहा हूं इतिहास को एक कहानी के रूप में आपको पढ़ा दूं ताकि आपको याद हो जाए। तो एक बार सभी साथी कमेंट कर दीजिए, सेशन को एक बार लाइक कर दीजिए। आपकी समझ में तो आ रही नहीं सारी चीजें? हम्म, हाँ भाई। उसकी वजह क्या थी? उसकी वजह थी कि इस Razia Sultan का एक प्रेमी है जिससे प्रेम करती है। भाई प्रेम करने का अधिकार तो सबको है, और जब प्रेम करती है तो सब कोई चाहता है भैया कि जो मेरा प्रेमी है वो विशिष्ट पदों पर हो, सब कोई आगे हो। तो यहां पर Razia Sultan जिससे प्रेम करती है उसका नाम है याकूत खान। क्या नाम है? याकूत खान उसका नाम है जिससे ये प्रेम करती है। और उस याकूत खान को अब जिसको प्रेम करती है भैया उसको तो कहते ना कि प्रेम में तो भैया आदमी कहां से कहां पहुंच जाते हैं। उसी याकूत खान को इसने भाई साहब एक विशिष्ट पद दे दिया। जब से तो Razia Sultan गर्लफ्रेंड थी उसकी, मानी अब तो तू सम्राट बन गई, सुल्तान बन गई, अब यार मेरा भी कुछ देख ले, भूल गई हम दोनों ने साथ जीने की साथ मरने की कसम खाई थी। तो Razia Sultan ने कहा कि चुप रह, मर क्यों रहा है, रुक जा, अभी मैं सुल्तान बनी हूं, तुझे भी कुछ ना कुछ बना दूंगी, मुझे पता है कि साथ जीने मरने की कसम खाई है। अब भाई साहब यहीं पर बात हो गई कि इस याकूत खान को, इस याकूत खान को अमीर ए आखूर का एक पद दे दिया। अमीर ए आखूर, क्या? अमीर ए आखूर का पद दे दिया, जो एक विशिष्ट पद हुआ करता था, यानी जो शाही अश्वशाला होती थी, शाही अश्वशाला समझते हैं आप, जो राजा महाराजाओं की यानी इस सुल्तान की जो सवारी हुआ करती थी, उसका सबसे प्रमुख पद दे दिया किसको? इस याकूत खान को दे दिया। किसको दे दिया? इस याकूत खान को दे दिया। ये बात थोड़ी सी अब सबको अखरने लगी, तो मामला थोड़ा सा यहां पर चिंगारी टच कर रही है किसको? अल्तुनिया के दिमाग में कि अब भैया अब मैं सुल्तान बनूंगा। इसको लगा कि ससुरा अब तो अपने नजदीक ही बुला लिया इसने, शाही अश्वशाला का हेड भी बना दिया, कभी भी निकाह हो सकता है और अगला सुल्तान कौन बनेगा? तो जाहिर सी बात है याकूत खान जो है भैया अगला सुल्तान बनेगा।
उसकी एक वजह भी थी। एक और ऐसा इतिहासकार कहते हैं किताब में, इसकी और नफरत की एक वजह थी कि ये जो सारे के सारे व्यक्ति थे ये शमसी तुर्क मुसलमान थे। कौन थे? शमसी तुर्क मुसलमान थे, ध्यान रखिएगा। लेकिन इसमें जो याकूत खान था भैया, ये एक कहते हैं ना कि जो अफ्रीकी देश में जो जगह पड़ती है, कौन सा वो दो देश है अफ्रीका के, जो हॉर्न ऑफ अफ्रीका है, उधर जो अबीसीनिया, अबीसीनिया मतलब वहां पर एक जगह पड़ती थी, तो वहां से उसका संबंध था याकूत खान का। यानी उसको अबीसीनिया हब्सी एक इसकी प्रजाति थी जो मुसलमानों की अलग प्रजाति थी, जिससे ये सब लोग बिल्कुल नफरत करते थे। लेकिन भैया आपको पता है, जब प्यार हुआ तो प्यार हुआ, जब प्यार हो गया तो फिर क्या परी और क्या खाली जगह, आप समझ गए होंगे, समझ गए प्यार हो गया तो प्यार हो गया भाई साहब। अब याकूत खान से प्यार हो गया तो ये बात सबको थोड़ा सा टच करने लगी और मामला गड़बड़ हो गया। अल्तुनिया भाई साहब ने कर दिया विद्रोह। क्या कर दिया भैया? इस अल्तुनिया ने क्या कर दिया भैया? इस अल्तुनिया ने विद्रोह कर दिया। किसके खिलाफ इसने विद्रोह कर दिया? Razia Sultan के खिलाफ भैया इसने विद्रोह कर दिया। Altunia murdered Yaqut and imprisoned Razia Sultan. जी बिल्कुल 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 सही कह रही हैं आप। अब यहां पर भाई साहब इसने अल्तुनिया ने विद्रोह कर दिया। क्या किया भैया? अल्तुनिया ने विद्रोह कर दिया, अल्तुनिया ने विद्रोह कर दिया। और जब इस अल्तुनिया ने विद्रोह कर दिया भाई साहब, तो मामला थोड़ा सा गड़बड़ हो गया। और ये समय है 1240 का। कौन सा समय भैया? 1240 का समय है। और यहां पर एक युद्ध लड़ा गया, जिसका युद्ध का नाम ही इतिहासकार कहते हैं अल्तुनिया का युद्ध। क्या? अल्तुनिया का युद्ध लड़ा गया। और इस युद्ध में दो व्यक्ति थे, एक तो पंजाब का जो इक्तेदार है, आप जानते हैं पंजाब का इक्तेदार, सीधा नाम ही लिख दे रहा हूं मैं, पंजाब का इक्तेदार है, जिसका नाम क्या है? जिसका नाम है अल्तुनिया, जिसका नाम है अल्तुनिया। और दूसरी तरफ कौन है? Razia Sultan, Razia Sultan. अब अकेली तो जाएगी नहीं भैया, इतना लंबा सफर है, दिल्ली से पंजाब तक गई तो अकेले तो जाएगी नहीं, तो अपने साथ अपने प्रेमी को लेगी साथ में, जिसका नाम था याकूत खान। और भैया प्रेम में तो सब जीने मरने की कसम खाते हैं भाई साहब, हमने भी खाई थी प्रेम में जीने मरने की कसम। तो Razia Sultan के साथ में जो याकूत खान है भैया, ये साथ में गया। और जब इस युद्ध में जब अल्तुनिया एक थोड़ा सा शासक था, योग्य शासक था, उसने जब Razia Sultan पर वार किया तो याकूत खान साहब बीच में आ गए कि बेगम समय आ गया अपने प्रेम को बलिदान देने का, बलिदानी देने का प्रेम की। तो याकूत खान साहब बीच में आ जाते हैं, ध्यान रखिएगा। और इस युद्ध में याकूत खान की मृत्यु हो गई। इस युद्ध में याकूत खान की मृत्यु हो गई। क्या हो गई भैया? याकूत खान की मृत्यु।
अब इस युद्ध में याकूत खान की मृत्यु तो हो गई, लेकिन कहते ना भैया, निराली जी कहते ना कि प्रेम अपनी जगह पे, सत्ता और सल्तनत अपनी जगह पे। वास्तविकता ये भी है, पैसा अपनी जगह पर होता है। बेशक लोग कहते हैं भैया कि तुम्हारे बिना मैं मर जाऊंगी, तुम्हारे बिना ये काम हो जाएगा, है ना, लेकिन ये जरूरी नहीं है, ये वास्तविकता नहीं है। एक वसीम बरेलवी का एक शेर है, मुझे ध्यान नहीं आ रहा, आ, मुझे ध्यान नहीं आ रहा, बट एक वसीम बरेलवी का एक बढ़िया शेर था इस जगह पे, ध्यान आएगा तो सुनाऊंगा मैं आपको। तो अल्तुनिया के द्वारा इस याकूत खान की मृत्यु कर दी गई भैया। अब अकेली बच गई कौन भैया? Razia Sultan. इसने कहा अल्तुनिया ने, अब बोल, तेरा प्रेमी तो रहा नहीं, अब तू क्या करेगी बता। अच्छा, अब Razia Sultan ने सोचा भाई साहब के अब मेरा प्रेमी तो रहा नहीं, अब मैं अकेली हो गई, असहाय औरत, ऐसा इतिहासकार व्याख्यान करते हैं। तो इस Razia Sultan ने कहा कि लाला गद्दी तो मैं ना छोड़ूंगी, Razia Sultan तो सुल्तान तो मैं बन गई, सुल्तान तो मैं बन करके रहूंगी। इसने कहा कि बोल क्या चाहता है भैया, तो थोड़ा सा एक फ्लाइंग किस भेजी किधर, अल्तुनिया की तरफ एक फ्लाइंग किस भेजी, एक प्यारी सी स्माइल भेजी। अल्तुनिया पागल हो गया, तलवार गिरा दी, बोली मैं तुझसे विवाह करना चाहता हूँ, मैं तुझसे विवाह, और जो निकाह जो भी होता है इनके यहाँ पे, वो विवाह किया भाई साहब, और दोनों ने आराम से ये वहां से बठिंडा से चल दिए। और ऐसा कहते हैं कि हरियाणा के कैथल में, हरियाणा के कैथल एक जगह पड़ती है जहां पर कैथल में आकर के इन्होंने अपना स्टॉप किया, क्योंकि विवाह के बाद थोड़ा सा अपना प्रेम प्रसंग का भी बात बनानी थी, एक दूसरे से जानना भी था, एक दूसरे से शिकायतें भी थी, उनको भी दूर करना था, तो ये हरियाणा के कैथल में कर लिया। लेकिन जो 40 तुर्क थे उन्होंने अल्तुनिया को सोचा था कि इस अल्तुनिया को विद्रोह करके ये वहीं पर इसको निपटा देगा, और जो इसके बाद जो अगला शासक है बहराम शाह, उसको वहां पर गद्दी पर बैठा दिया। बहराम शाह को गद्दी पर बैठा दिया भाई साहब उधर। और उधर जब दिल्ली में बहराम शाह गद्दी पर बैठा दिया, उन्हें लगा कि मामला थोड़ा उल्टा पड़ गया, अल्तुनिया ने तो रजिया से विवाह कर लिया और ये तो आ रहा है दिल्ली की तरफ, और अगला शासक भाई साहब ये हो जाएगा। आशा पंडित जी सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, पढ़ने में बहुत मजा आता है, पर क्वेश्चन एग्जाम में उठता नहीं आता है, ऐसे में तो रिजल्ट नहीं होगा सर। चिंता मत करो, सब आएगा, अपनी जान बचा ले। <laughs> तो बस वो ही था साहब। अब यहाँ पर साहब मामला गड़बड़ हो गया और यही हरियाणा के कैथल में भाई साहब इन लोगों ने इस प्यारी सी Razia Sultan की और साथ साथ में उसके नए प्रेमी जो हुआ उसका अल्तुनिया, दोनों को यहाँ पर मृत्यु कर दी। क्या यहीं पर, यहीं पर जो ऐसा कहते हैं कि अल्तुनिया, अल्तुनिया प्लस Razia Sultan Razia Sultan के यहीं पर क्या हो जाती है भैया, मृत्यु हो जाती है भैया। चालीस तुर्क सरदार और उनके कुछ सैनिक आकर के इसको घेर लेते हैं और यहीं पर एक गाना बनाया भैया कि रजिया फंस गई गुंडों में। तो ये जो रजिया है उधर अपने प्रेम प्रसंग में मसरूफ थी भाई साहब, और यहाँ पर इसको गुंडों ने घेर लिया और घेर करके इन दोनों को मार देते हैं यहीं पर। तो रजिया फंस गई गुंडों में, जो ये गाना है, ये जो कहावत है भैया, जो आप एक कहावत सुनते हैं कि रजिया फंस गई गुंडों में, तो Razia Sultan और अल्तुनिया का यहाँ पर निधन हो गया था, इसकी मृत्यु हो गई थी। तो यहीं पर यह कहावत प्रसिद्ध हुई है कि रजिया फंस गई गुंडों में। और अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए कि इस Razia Sultan का जो मकबरा है या इसकी जो आ, कह सकते हैं, इसकी जो क्या कहते हैं, कब्र कहते हैं, है ना, शायद I think कब्र ही कहते हैं, जो कहाँ पर है, तो ये हरियाणा के कैथल में है। कहाँ पर है भैया? हरियाणा के कैथल में। अब कोई भी दिक्कत हो तो एक बार कमेंट कर दो भाई साहब, अगर समझ में आ रहा है तो। बिकम विक्टिम ऑफ कॉन्स्पिरेसी, बिल्कुल बिल्कुल बताइए, यहां पर बताइए अगर ये बात आपको समझ में आ गई कि नहीं आ गई। हाँ जी बताइए फटाफट से। उधर बहराम शाह तो आपको पता है गद्दी पर बैठी गया है, मुइजुद्दीन बहराम शाह जिसका नाम है। Asha Singh ji okay, very good, good morning Avdhu Yadav ji, Asha Singh Haryana okay. यार एक बार कमेंट करके तो बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया। कैथल में मृत्यु हो गई थी जी बिल्कुल, हाँ जी। नूतन दो भैया, yes sir, yes sir, okay okay, very good very good, yes sir clear है। रघुनंदन जी करें नाइस, ओके। सना अंसारी ओके, ठीक है भैया, मस्त तरीके से पढ़ो इतिहास को एकदम तरीके से। सर हम भी ऐसे ही हिस्ट्री पढ़ाएंगे, क्या बात है, वाह वाह, बहुत जरूरी है। इंटरेस्टिंग तरीके से चीजों को पढ़िए, कम पढ़िए लेकिन अच्छा पढ़िए। अब यहां पर आपको पता है कि 1240 में तो इधर Razia Sultan की तो भैया इधर मृत्यु हो गई, और जब भैया रजिया की तो इधर मृत्यु हो गई भैया, उधर क्या हुआ था भैया, उधर 1240 में ही जिस व्यक्ति का नाम जो अगला शासक आता है वो आता है मुइजुद्दीन बहराम शाह। ये जो बहराम शाह है, ये बहराम शाह इन 40 तुर्क कहां चले गए? अरे हमें लगा यहां तुर्क होंगे, हमने यहां लाइन खींच दी, कोई बात नहीं यहां लिख देते हैं। इन 40 तुर्कों की, 40 जो तुर्क सरदार थे उनके सहयोग से किस पर बैठ गया, गद्दी पर बैठ गया मुइजुद्दीन बहराम शाह। जो अगला शासक आएगा वो आएगा मुइजुद्दीन बहराम शाह। लेकिन ध्यान रखिएगा इतिहास को पढ़ने के साथ साथ उसकी समझ को बनाइए कि ये जो एतगीन यहाँ पर था ये बदायूं का गवर्नर था, ध्यान रखिएगा। यह बात आप यहाँ पर याद कर चुके हैं। अल्तुनिया को आप याद कर चुके हैं, पंजाब के भटिंडा का गवर्नर है। याकूत खान शाही अश्वशाला का प्रमुख है, आप जानते हैं। अमीर ए आखूर का पद किसको दिया गया? तो याकूत खान को दिया गया। कौन दरबार में कुला कुबा यानी कोट और कुलाह यानी टोपी पहन करके आती थी? Razia Sultan आती थी। भारत की प्रथम मुस्लिम महिला शासका कौन हुई? Razia Sultan हुई। सहयोग इसका शासन कब रहा? तो 1236 से लेकर के 1240 तक Razia Sultan का शासन रहा। इससे बढ़िया क्वेश्चन, इससे ज़्यादा चीज़ें आपके एग्जाम में नहीं पूछी जाएंगी। ठीक है भैया, चलिए सर आज पूरा हिस्ट्री पढ़ा दीजिए, बहुत मजा आ रहा है। चलिए good morning sir, Rishu ji good morning sir, आज पूरा हिस्ट्री ओके। चलिए बिल्कुल ठीक है। चलिए अब आगे हम चलेंगे भैया, अब हम आएंगे बहराम शाह की तरफ चलेंगे। किधर चलेंगे भैया हम? अब हम आएंगे, इसका पूरा नाम आता है मुइजुद्दीन बहराम शाह। मुइजुद्दीन बहराम शाह इसका पूरा नाम आता है। छोटे समय तक ही शासन किया, 1240 लेकर के 1242 तक इसने शासन किया। मोस्ट इंपोर्टेंट बात ये थी कि इस बहराम शाह को किसने बैठाया गद्दी पर? तो 40 तुर्क मुसलमानों, जो 40 तुर्क थे उन्होंने इसको क्या बैठाया? गद्दी पर बैठाया। ध्यान रखिएगा, तो ध्यान रखिएगा इसने क्या किया, इसने नायब ए मुमलकात नामक एक महत्वपूर्ण पद बनाया। इसने, इसने नायब ए, नायब ए मुमलकात, मुमलकात, नायब ए मुमलकात नामक पद बनाया, नामक पद बनाया, जो सुल्तान का, जो सुल्तान का संरक्षक, जो सुल्तान का संरक्षक था और, और संपूर्ण शक्तियों का स्वामी होता था, संपूर्ण शक्तियों का, संपूर्ण शक्तियों का स्वामी होता था, स्वामी होता था। यानी अब ध्यान रखिएगा, अब जो है भैया सुल्तान तो केवल अब नाम के लिए रह गया, क्योंकि पद जो बन गया वो बन गया नायब ए मुमलकात का ये जो एक पद बन गया, इस पद में भैया क्या हो गया भैया, इस पद में सुल्तान का संरक्षक और समस्त स्वामियों का एक अलग व्यक्ति हो गया, जिसको नाम दे दिया गया भैया क्या, नायब ए मुमलकात। और जो एतगीन था जिसको बदायूं का गवर्नर नियुक्त किया था, उसी एतगीन को तो लिख लीजिएगा, एतगीन को, एतगीन को किसको भैया, एतगीन को पहला नायब ए मुमलकात बनाया गया, एतगीन को पहला नायब नियुक्त किया गया, नायब नियुक्त किया गया, क्या किया गया भैया? एतगीन को पहला नायक नियुक्त किया गया, क्योंकि अब यहां पर सुल्तान जो है वो केवल नाम का सुल्तान हो रहा है, इस बात को ध्यान रखिएगा। अब 1240 से लेकर के 1242 तक गद्दी पर बैठा। अगर दोस्तों अगर आपको ध्यान आ रहा हो, रघुनंदन, नूतन, निराली जी, दीप शिखा जी, ऋषु जी, अगर आपको ध्यान आ रहा हो, मैंने आपको लास्ट में बताया था कि जब इल्तुतमिश गद्दी पर बैठ रहा है तो मैंने आपको बताया था कि उसी समय लाहौर से राजधानी इल्तुतमिश दिल्ली लेकर के आता है और चंगेज खान जो मंगोलिया का शासक है उसके भाई की हत्या करके जलालुद्दीन मंगबर्नी नामक एक शासक जो ख्वारिज्म का शासक है, अफगानिस्तान के पास एक क्षेत्र है ख्वारिज्म, वहां का एक शासक उसके भाई की मृत्यु करके जब भाग रहा है तो वो दिल्ली सल्तनत में शरण मांगने के लिए आता है। लेकिन इल्तुतमिश चंगेज खान की क्रूरता को जानता था, इसलिए उसने उसको सहयोग देने से, शरण देने से मना कर दिया और सिंध में चंगेज खान का आक्रमण होता है और उसको जलालुद्दीन मंगबर्नी को ख्वारिज्म के शासक को मार करके वापस चला जाता है। तो यानी वहां से प्रश्न बन जाता है एक प्रश्न कि अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए कि भारत पर, भारत पर पहला मंगोल आक्रमण कब हुआ, तो भारत पर पहला मंगोल आक्रमण जो हुआ वो हुआ इल्तुतमिश के शासनकाल में। किसके शासनकाल में? इल्तुतमिश के शासनकाल में। लेकिन कहां तक हो पाया? सिंध के पास ही रह पाया, बाकी ये आगे नहीं बढ़े। और इस वक्त कौन था? इस वक्त था चंगेज खान था। कौन सा इस वक्त जो रूल कर रहा था उसको कौन रूल कर रहा था? चंगेज खान रूल कर रहा था, आप जानते हैं। लेकिन इस मुइजुद्दीन बहराम शाह के समय ध्यान रखिएगा, यहां पे लिख लीजिएगा कि अब चंगेज खान तो नहीं है, लेकिन चंगेज खान की जगह जो मंगोलों की कमान है वो है तैर बहादुर नामक एक मंगोल के हाथ में। तो लिखिएगा यहां पर कि 1241 ईस्वी में, 1241 ईस्वी में दिल्ली सल्तनत पर, दिल्ली सल्तनत पर पहला और भारत पर, दिल्ली सल्तनत पर पहला और भारत पर दूसरा मंगोल आक्रमण हुआ। दूसरा मंगोल आक्रमण हुआ किसके नेतृत्व में हुआ? तो ये हुआ तैर बहादुर के नेतृत्व में। अब आप कहेंगे सर ऐसा क्यों? क्योंकि ये जो पहला आक्रमण था ये सिंध तक ही हुआ, दिल्ली सल्तनत में हुआ नहीं। लेकिन ये जो तैर बहादुर है इसने सीधा आक्रमण कहां पर किया? दिल्ली सल्तनत पर आक्रमण किया। इस बात को ध्यान रखिएगा। तो दिल्ली सल्तनत पर पहला आक्रमण की बात करेंगे तो वो बहराम शाह के शासनकाल में हुआ, तैर बहादुर के नेतृत्व में हुआ। समझ रहे, समझ रहे? अरे बोलो, समझ रहे कि नहीं समझ रहे? तो भारत पर पहला मंगोल आक्रमण इसके शासनकाल में हुआ। अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए कि भारत पर दूसरा मंगोल आक्रमण, दूसरा मंगोल आक्रमण तो भारत पर जो दूसरा मंगोल आक्रमण है ये हो रहा है हमारे किसके भैया, बहराम शाह के शासनकाल में हो रहा है। किसके द्वारा हो रहा है? तैर बहादुर के द्वारा हो रहा है 1241 ईस्वी में। लेकिन अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए कि delhi sultanate पर पहला आक्रमण, delhi sultanate पर पहला मंगोल आक्रमण, तो delhi sultanate पर पहला जो मंगोल आक्रमण है वो यहां पर हो रहा है भैया। इसको आप ऐसे याद कर लीजिए, इसको आप ऐसे समझ लीजिए। सर नाम याद नहीं रहता, कैसे याद करूं, भूल जाते हूं। कोई दिक्कत नहीं, बड़े आराम से याद हो जाएगा, एक दो बार आप पढ़ेंगे। देखिए एक कहावत है, बुजुर्गों ने कहा है कि जो सीखना होता है, जो लर्निंग होती है, वो वॉम्ब टू टॉम्ब होती है। इस बात को लिख लीजिएगा, आप चाहें तो इस बात को याद कर सकते हैं कि लर्निंग वॉम्ब टू टॉम्ब, मतलब जो सीखना है, लर्निंग यानी सीखना है, वॉम्ब यानी गर्भ से लेकर के कब्र यानी मकबरे तक होता है, मतलब हमारे निधन तक होता है। तो व्यक्ति का जीवन में जो सीखना है वो माता के गर्भ से लेकर के शुरू हो जाता है। हम भी आज थोड़ा बहुत जो मैं जानता हूं वो ऐसा नहीं कि मैं माता के गर्भ से इतना विद्वान होकर के आया था, नहीं, मेहनत की लगातार हम सीखे और हम आगे बढ़ते गए। आप भी इस बात को सीख सकते हैं, आप क्या नहीं कर सकते, आप लगातार आप भी मेहनत करिए हमारे साथ में, आप भी पढ़ाई करिए, एक दो बार इन सबको हमारे साथ में पढ़िए, एक दो बार कॉपी पर नोट्स बना रहे होंगे आप, एक बार फिर से आप याद करेंगे, मामला हो जाएगा सेट। क्यों, बात क्लियर है? क्लियर है, क्लियर क्लियर। तो इस बात को याद रख लीजिएगा। आशीष सर भी यही बताते हैं, बिल्कुल भाई आशीष सर विद्वान व्यक्ति हैं, वो वही बात बताएंगे जो बिल्कुल सटीक बात होगी। तो delhi sultanate पर पहला आक्रमण, भारत पर दूसरा आक्रमण, भारत पर पहला आक्रमण, मंगोल का आक्रमण, मुइजुद्दीन बहराम शाह, ये मैंने आपको यहाँ पर बताने की कोशिश की कंप्लीटली, ये आपके लिए यहाँ पर कुछ कुछ बातें हो जाएंगी। अब बहराम शाह के शासनकाल में भैया मंगोलों का आक्रमण हुआ और ये इसको विफल करने में नाकामयाब रह गया। तो अब यहाँ पर बहुत ज्यादा योग्य शासक तो नहीं आया। उसके बाद एक अलाउद्दीन मसूद शाह आया था। इसके बाद में एक यहीं पर एक शासक आता है जिसका नाम है अलाउद्दीन मसूद शाह, आप चाहे तो लिख सकते हैं अलाउद्दीन मसूद शाह। तो अलाउद्दीन मसूद शाह गद्दी पर बैठा 1242 से लेकर के 1246 तक। इसने भी बहुत ज़्यादा कोई काम किया नहीं, तो इसलिए इसके बारे में भी बहुत ज़्यादा इतिहासकार कहते नहीं है। तो 1246 तक गद्दी पर बैठा अलाउद्दीन मसूद शाह। लेकिन मोस्ट इंपोर्टेंट बात थी कि इसके बाद गद्दी पर काफ़ी समय तक शासन किया नसीरुद्दीन महमूद ने 1265 तक। तो अगला जो हम पढ़ेंगे वो हम पढ़ेंगे नसीरुद्दीन महमूद। आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब हम पढ़ेंगे बारह इसके बारे में नसीरुद्दीन, इसके बारे में पढ़ेंगे नसीरुद्दीन महमूद के बारे में पढ़ेंगे। और ये नसीरुद्दीन महमूद 1246 से लेकर के 1265 तक गद्दी पर आए। इसका नाम है नसीरुद्दीन महमूद और ये अब गद्दी पर बैठा, इसके बारे में ध्यान रखिएगा।
हर शासक अपने समय में कोई ना कोई कोई ना कोई पद नियुक्त कर रहा है, कुछ ना कुछ नियुक्त कर रहा है। इल्तुतमिश के बहुत सारे गुलाम थे, इल्तुतमिश के बहुत सारे दास थे, और उसी इल्तुतमिश का एक गुलाम था जिसका नाम था Balban. तो ध्यान रखिएगा, इसने क्या किया, इसने इसने इल्तुतमिश के गुलाम, इसने इल्तुतमिश के गुलाम Balban को, इल्तुतमिश के गुलाम Balban को, Balban को अपना वजीर नियुक्त किया। क्या किया भैया? वजीर नियुक्त किया। किसका नियुक्त किया भैया? अपना इसने वजीर नियुक्त किया। किसको? Balban को। इसको इसने वजीर नियुक्त किया और इसने भैया Balban को एक उपाधि दी, उलूग खां की उपाधि दी। इसने नसीरुद्दीन महमूद, ध्यान रखिएगा, लिखेगा कि बारह सौ उनचास ईस्वी में इसने, इसने Balban को, Balban को उलूग खां की उपाधि दी। उलूग खां, उलूग खां की उपाधि दी। तो प्रश्न पूछा जाता है भैया कि उलूग खां किसको कहा जाता है? तो Balban को कहा जाता है। उलूग खां किसको कहा जाता है? Balban को कहा जाता है। उपाधि किसने दी? तो नसीरुद्दीन महमूद ने इसकी उपाधि दी। इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है भैया। और सत्ता की तो कहानी ऐसी है भैया कि हर कोई चाहता है कि इसको मार करके अगला शासक मैं बन जाऊं, इसको मार करके अगली गद्दी पर मैं हासिल कर लूं। कहानी कुछ नासिरुद्दीन महमूद के साथ में ही यही हुई भैया कि बारह सौ पैंसठ में, बारह सौ पैंसठ में इसकी मृत्यु हो गई। इसकी मृत्यु हो गई। किसकी मृत्यु हो गई? नासिरुद्दीन महमूद की मृत्यु हो गई। और मौका मिल गया Balban को, और Balban ने, Balban ने इसके, इसके सभी उत्तराधिकारियों को मरवाया। सभी उत्तराधिकारियों, सभी उत्तराधिकारियों को मरवाया, सभी उत्तराधिकारियों को मरवाया और स्वयं गद्दी पर बैठ गया, और स्वयं गद्दी पर बैठ गया। अब क्या हो गया भैया? इसने क्या कर दिया, उसके सभी जितने भी उसके और उत्तराधिकारी होने वाले हैं उन सबको मरवा दिया और स्वयं गद्दी पर बैठ गया Balban. कौन भैया? Balban गद्दी पर बैठ गया। गयासुद्दीन Balban के नाम से अब ये गद्दी पर बैठ गया है। इस बात को आप यहाँ पर समझ में आ रही होगी, इस बात को आप यहाँ पर लिख लें, इस बात को आप जल्दी से नोट बना लें। क्या ये बात आपको यहाँ पर समझ में आ गई कि नहीं आ गई? क्योंकि अगला जो आने वाला है वो आने वाला है भैया गयासुद्दीन Balban. गया, गयासुद्दीन लिखते हैं, गयासुद्दीन Balban. कौन भैया? गयासुद्दीन Balban. कब तक रहा भैया? बारह सौ पैंसठ से लेकर के बारह सौ सतासी तक इसने गद्दी पर शासन किया गयासुद्दीन Balban ने। कोई समस्या हो तो एक बार कमेंट करके बताइए कि हाँ जी सर कोई दिक्कत नहीं, असेंडेड दी थ्रोन बिल्कुल सही है, यहाँ पर बताइए।
हाँ जी, अब क्योंकि आप एक बात तो देख रहे हैं भैया, पॉइंट समझिए। मैंने यहां पर शब्द लिखा कि इल्तुतमिश का गुलाम कौन? Balban. और इल्तुतमिश ने ही गठन किया था तुर्कान ए चालीसा का या दल चालीसा का गठन किया था, और Balban उसका गुलाम था उस समय से। और Balban इस बात को देखता चला आ रहा है कि इस दल चालीसा ने किस तरीके से नास जो नासरुद्दीन जो गद्दी पर बैठा, उसके बाद में उसके बाद में रजिया गद्दी पर आ रही, उसको हरवाया इसने। फिर धीरे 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 कैसे योगदान रहा है इन्हीं सब अमीरों का। तो सबसे पहले आके इसी Balban ने क्या किया, ध्यान रखिएगा, इसने इसने दल चालीसा, दल चालीसा लिख सकते हैं या तुर्कान ए चालीसा लिख सकते हैं। इसने दल चालीसा का विघटन किया, सबसे पहले विघटन किया, इसने इनको खत्म कर दिया कि अब आपका कोई रोल नहीं रहेगा। ध्यान रखिएगा, इसने रक्त एवं लौह की नीति अपनाई, रक्त एवं लौह की नीति अपनाई, बहुत महत्वपूर्ण है। रक्त एवं लौह की नीति अपनाई। इसने क्या किया भैया? इसने रक्त एवं लौह की नीति अपनाई। किसने? गयासुद्दीन Balban ने। इसने कहा भैया नीति को लेकर के इसने बहुत सारे सुधार किए, ध्यान रखिएगा, इस बात को आपको यहां पर समझना है। दूसरी बात, गयासुद्दीन Balban ने क्या किया कि इसने इसने सिजदा, सिजदा और पाबोस, सिजदा और पाबोस प्रथा शुरू की, प्रथा शुरू की। क्या की भैया इसने? इसने अपने दरबार में सिजदा और पाबोस की प्रथा शुरू की। और वास्तव में ये सिजदा क्या है? ये सिजदा है कि घुटनों के बल बैठकर, घुटनों के बल बैठकर सुल्तान को नमन करना, सुल्तान के सामने सर झुकाना, सुल्तान के सामने सर झुकाना। घुटनों के बल बैठकर सुल्तान के सामने जो सर झुकाने की प्रक्रिया है बैठ करके, उसको सिजदा कहते हैं। और लेटकर सुल्तान के पैरों को चूमना जो है वो कहलाया पाबोस कहलाया। क्या कहलाया वो? वो क्या कहलाया? वो कहलाया पाबोस। लेटकर, लेटकर सुल्तान के पैरों को चूमना, पैरों को चूमना। तो लेटकर सुल्तान के पैरों को जो चूमने की जो प्रथा है वो कहलाई पाबोस प्रथा कहलाई। इस बात को याद रख लीजिएगा, इस बात को समझ लीजिए। अमेजिंग सेशन है सर जी, बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया। तो ये गयासुद्दीन Balban घुटनों के बल बैठकर सुल्तान के सामने सिजदा करने की प्रथा, लेट लेट करके सुल्तान के पैरों को चूमने की प्रथा, पाबोस की प्रथा, ये सब किसने शुरू की भैया? ये इसी Balban ने शुरू की। इस बात को ध्यान रखिएगा, इस बात को यहां पर समझ लीजिएगा, ये बात आपके लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है।
ध्यान रखिएगा और भी बहुत सारे काम किए इस Balban ने, लेकिन मोस्ट इंपोर्टेंट बात यह थी कि यहां तक आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं आगे बात करूंगा। मोस्ट इंपोर्टेंट बात क्या हुई भैया, इस Balban ने ध्यान रखिएगा कि बारह सौ सतासी ईस्वी में, बारह सौ सतासी ईस्वी में मंगोलों का, क्या भैया, मंगोलों का, मंगोलों का भारत पर तीसरा आक्रमण हुआ, भारत पर तीसरा आक्रमण हुआ। भारत पर कौन सा आक्रमण हुआ? तीसरा आक्रमण हुआ। लेकिन delhi sultanate पर कौन सा आक्रमण होगा? दूसरा होगा। delhi sultanate पर कौन सा होगा? दूसरा होगा आक्रमण हुआ, जिसमें, जिसमें इसका पुत्र, जिसमें इसका पुत्र शहजादा मोहम्मद, जिसमें इसका पुत्र जो था जिसका नाम था शहजादा मोहम्मद मारा गया, शहजादा मोहम्मद मारा गया, शहजादा मोहम्मद मारा गया। इसमें जो था शहजादा मोहम्मद मारा गया, ध्यान रखिएगा। और अब जब खुद का पुत्र जब मारा गया है, जब कोई अपने लोग बिछड़ते हैं ना, तो दोस्तों बड़ी तकलीफ होती है। कुछ लोग बहुत अलग प्रवृत्ति के होते हैं कि जो पैसे के लिए, धन संपदा के लिए सब कुछ भूल जाते हैं, लेकिन कुछ लोग बड़े दिल से नाजुक होते हैं, जब अपने लोग बिछड़ते हैं ना तो बड़ा दुख होता है। दोस्तों इस कोविड के समय में बड़े अपने लोगों को खोया है, बड़े अपने साथ एक अध्यापक हमारे साथ पढ़ाने वाले, जब मैं पहले एक दूसरी जगह पढ़ाता था, वहाँ साथ पढ़ाने वाले एक अध्यापक का कोविड में निधन हो गया और बड़े बेबस थे कि हम जानबूझकर भी किसी की कोई सहायता न कर पाए। और भी तमाम बहुत सारे रिश्तेदार, बहुत सारे दोस्तों के दोस्त रिश्तेदार इस कोविड में नहीं रहे, तो बड़ा तकलीफ होती है जब कोई अपना बिछुड़ता है। तो सेम वही घटना यहाँ पर इसके साथ में हुई, Balban के साथ में जब इसका पुत्र शहजादा मोहम्मद मारा गया, ध्यान रखिएगा, तो बारह सौ सतासी ईस्वी में ही, बारह सौ सतासी ईस्वी में ही पुत्र वियोग में, पुत्र वियोग में इसकी मृत्यु हो गई, इसकी मृत्यु हो गई, इसकी मृत्यु हो गई। पुत्र वियोग में क्या होगी भैया, इसकी मृत्यु हो गई। किसकी? शहजादा मोहम्मद जो इसका पुत्र था, उसकी याद में ही इसकी मृत्यु हो गई, ध्यान रखिएगा। और ध्यान रखिएगा दिल्ली में ही इसका मकबरा है, दिल्ली में इसका मकबरा है, दिल्ली में इसका मकबरा, इस बात को ध्यान रखिएगा। लिखेगा कि इसकी मृत्यु के बाद, इसकी मृत्यु के बाद कैकुबाद गद्दी पर बैठा, कैकुबाद गद्दी पर बैठा, कैकुबाद कौन है भैया? कैकुबाद जो है वो गद्दी पर बैठा, इस बात को ध्यान रखिएगा। और जो कैकुबाद है गद्दी पर बैठ चुके हैं भैया, ध्यान रखिएगा। यहां तक कोई समस्या हो तो मुझे बताइए, कोई दिक्कत बताइए। हमारे हाथ में कुछ नहीं था, बिल्कुल था, सही कह रही हैं आप निराली जी। बड़ी तकलीफ होती है वाकई में कभी कभी, ये जीवन का एक नियम है मेरे दोस्त यार। कहते ना कि मैं वास्तव में कहता हूं यहां पर कि खैर छोड़िए, सब कहने वाली बात है। यहां तक ये सब कुछ समझ में आ गया आपको, ये कहानी पूरी की पूरी, Balban ने कैसे शुरुआत की, क्या किया, हम्म ठीक है। लेकिन गांव देहात में एक कहावत कहते हैं हमारे यहाँ पर कि हंस बोल बखत कट जाएगो, जाने को कितकू रम जाएगो। हंस बोल बखत कट जाएगो, जाने को कितकू रम जाएगो, आया है सो जाएगा राजा रंक फकीर, कोई चढ़ चला सिंहासन, कोई बांधा जाए जंजीर। इस दुनिया में जो भी आए वो सब जाएगा, लेकिन बस एक चीज है, रह जाता है तो कुछ क्या, आपके कर्म, आपके जो थॉट थे, आपके जो विचार थे, वो बस इस दुनिया में रह जाते हैं। तो कोशिश करिए कुछ अच्छे कर्म करने की, किसी का गलत करने की कोशिश मत करिए, थोड़ा सा अच्छा करने की कोशिश करिए। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। मैं हमेशा ये कहता हूं क्योंकि आप जानते हैं कि जिसकी हस्ती जिंदा है उसकी मस्ती जिंदा है, बाकी सब आप जानते हैं। चलिए आगे बात करेंगे यहां पर। तो मंगोलों के आक्रमण का शहजादा मोहम्मद मारा गया, पुत्र वियोग में इसकी मृत्यु, इसका मकबरा दिल्ली में है। इसकी मृत्यु के बाद कैकुबाद गद्दी पर बैठ गया। जो Balban था उसी के दरबार में उसका एक सेनापति के तौर पर एक छोटे से पद पर था कैकुबाद, तो वो गद्दी पर बैठ गया। आई लॉस्ट माई नाना, मैं समझ सकता हूँ आपका दुख। आयरा रिजू सर कैकुबाद कौन था? इसी के दरबार में, Balban के दरबार में ही एक सेनापति था। सर बहुत तकलीफ होती है अपनों को खोने की, होता है मेरे दोस्त, चीजें बनी रहती हैं, बट कोई दिक्कत नहीं। चलिए आगे बात करेंगे। तो इसकी मृत्यु के बाद कैकुबाद गद्दी पर बैठा, और ध्यान रखिएगा दोस्तों यहां पर कि ये कैकुबाद तो गद्दी पर बैठा ही बैठा है, यहां पर ध्यान रखिएगा कि अफगानिस्तान के, अफगानिस्तान के एक सरदार ने, कहां भैया, अफगानिस्तान के एक सरदार ने, एक सरदार मलिक फिरोज, मलिक फिरोज ने, मलिक फिरोज ने इसकी हत्या कर दी, इसकी हत्या कर दी और स्वयं गद्दी पर, और क्यूमर्स को गद्दी पर बैठाला, क्यूमर्स को गद्दी पर बिठाला। आई थिंक आपको नीचे दिखाई नहीं दे रहा होगा, मैं इसको ऊपर करके लिख दे रहा हूं। मैं इसको, मलिक फिरोज ने इसकी हत्या कर दी, इसकी हत्या कर दी और क्यूमर्स को गद्दी पर बैठाला, और क्यूमर्स को गद्दी पर बैठाला, क्यूमर्स को गद्दी पर बैठाला, बैठा दिया। अब इसने किसको गद्दी पर बैठा दिया? इसी ही आ, शासन का एक और व्यक्ति है जिसका नाम है शमसुद्दीन क्यूमर्स। उस शमसुद्दीन क्यूमर्स को इसने गद्दी पर बैठा दिया। ठीक है भैया, आपकी हर बात जैसे डायरेक्ट दिल में छू जाती है, इसलिए बहुत अच्छा लगता है सेशन, फिर चाहे वो शायरी हो या पढ़ाना। निराली जी देखिए, मेरे जीवन का ये उद्देश्य है कि मैं कभी फेक बातों पर भरोसा नहीं करता हूँ, मैं दिल की बातों कहता हूँ। आप अक्सर करके देखते हैं, बहुत से कहते हैं कि मैं बहुत जल्दी जो रिलेशन जैसी चीज़ें ना बहुत जल्दी बन जाते हैं। जैसे मैं आप अक्सर करके आपसे भी कहता हूँ कि आप सभी मुझे अपना दोस्त मानिए, अपना भाई मानिए, अपना जो भी आप मान सकते हैं मुझे मानिए, अपना बॉयफ्रेंड मत मानिएगा। <laughs> ये थोड़ा सा बीच में एक जोक भी था, लेकिन देखो ये जीवन में है, जीवन बहुत छोटा है यार मेरी बहन, जीवन बहुत छोटा है, बहुत छोटा है, पता नहीं कब क्या हो जाएगा। मैंने कहा ना, पता नहीं कब क्या हो जाएगा। हंस बोल बखत कट जाएगो, जाने को कि तू रम जाए। हंस लो मुस्कुरा लो, ये बखत मतलब गांव में कहते हैं समय कट जाएगा, वरना पता नहीं कौन किधर चला जाएगा, कुछ भी भरोसा नहीं है। इसलिए मस्त रहो, आराम से, बढ़िया, टेंशन फ्री रहो यार मेरे भाई। इस जीवन में बहुत संघर्ष किया है मैंने यार, यहाँ इस पढ़ाने के लिए, यहाँ इस पद पर पहुंचने के लिए, गांव के एक छोटे से उससे लेकर के बड़ा संघर्ष किया, अपनी पढ़ाई की, अपनी पढ़ाई लिखाई, डिग्रियों की प्राप्ति, हायर एजुकेशन, एक्सपीरियंस, पढ़ाना पढ़ना, खुद के कई एग्जाम क्वालिफाई, जो जॉब छोड़ी मैंने एक आ करके, फिर अपना मतलब एक गोल को लेकर के आज थोड़ा सा सेटल किया है और भी आगे जाना है। तो जीवन में बहुत बहुत दिक्कत होती है भाई, बहुत संघर्ष जो है ना मैं समझ सकता हूँ, इसलिए मैं अक्सर करके आपके साथ में इतना लिबरल होकर के पढ़ाता हूँ, क्योंकि मैं जानता हूँ कि लाइफ में चीज़ें कहाँ कहाँ पर आके अटकती हैं। मैं समझता हूँ कि आज आप जैसे एक स्टूडेंट हैं, किसी ज़माने में मैं भी एक स्टूडेंट था, समझ रहे समझ रहे। आज आप स्टूडेंट हैं, आज से छह सात साल पहले मैं भी एक स्टूडेंट था, मैं चाहता था कि मेरा गुरु मेरे साथ में कुछ इस तरीके से पढ़ाए, मैं उस लेकिन मेरे गुरु ने मेरे साथ ऐसा नहीं किया, मतलब उस तरीके से ट्रीट नहीं किया। वो टाइम अलग था, आज का टाइम अलग है, तो आज हम उस तरीके से बिहेव करते हैं आपके साथ में। तो बी फ्रैंक, टेंशन मत लो, सारी बातें शेयर करो, बढ़िया मस्त रहो, पढ़ाई करते रहो, टेंशन मत लो ज़्यादा जीवन में, आगे बढ़ते रहो भाई, सबका कल्याण होगा, भगवान महाकाल सबका बढ़िया करेंगे। विनीता सिंह कह रहे हैं कैसे हो आप सर जी? मैं बहुत बढ़िया हूँ विनीता जी। निराली जी कह रहे हैं बड़े भाई हो, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इतना सम्मान दे रही हैं आप मुझे। सनान सर कह रहे हैं बड़े भैया हैं सर, अरे क्या बात है, इतना प्यार इतना सम्मान, दिल छू लिया आपने। रघुनंदन सर मैं आपसे बहुत कुछ सीखा हूँ भाई, सीखते रहिए जीवन में, सीखना ही जीवन है। सर दोस्ती से बड़ा कोई रिश्ता नहीं होता है, बिल्कुल यार दोस्ती तो एक अलग ही है, अगर पवित्रता हो दोस्ती में तो, वरना आजकल नालायक लोगों की कमी नहीं है। वो देखती है आपकी मेहनत। सर आप सही बोल रहे हैं, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया इतना प्यार देने के लिए। बड़े भाई बना तो लिया है, लेकिन <laughs> समझती ना इस संबंध का मतलब क्या होता है, ऐसा नहीं मतलब मुँह से ही बोल दिया, फिर भाई का मतलब भाई होना चाहिए, क्योंकि आजकल लोग रिश्ते बना लेते हैं फिर तोड़ देते हैं उनको, बट कोई बात नहीं। इसने क्या किया, क्यूमर्स को गद्दी पर बिठाया। बारह सौ सतासी से लेकर के बारह सौ नब्बे तक क्यूमर्स ने क्या किया भैया, शासन किया। अब थोड़ा सा कर लेते हैं सर, आपकी मेहनत को सैल्यूट है, बहुत बहुत शुक्रिया इस बात का आपके लिए, बहुत बहुत शुक्रिया। ठीक है भैया, समझ रहे समझ रहे हैं। तो इसने भाई साहब क्यूमर्स को गद्दी पर बिठा दिया बारह सौ सतासी से बारह सौ नब्बे में। किसने बिठाया था? इस मलिक फिरोज ने बिठाया था, ध्यान रखिएगा। और कुछ समय के पश्चात ध्यान रखिएगा, इसकी अगर मैं बात करूं किसकी, क्यूमर्स की अगर मैं बात करूं, ध्यान रखिएगा कि इसकी मृत्यु, ध्यान रखिएगा, इसकी हत्या, इसकी हत्या मलिक फिरोज ने कर दी। किसने? मलिक फिरोज, मलिक फिरोज ने की। इसी मलिक फिरोज ने जिसने गद्दी पर बैठाया था, देख रहे हैं ना खेल, देख रहे हैं आप क्या हो रहा है, क्या कौन किसको, हम सब मतलब सब पैसे के भूखे हैं इस दुनिया में। इसकी हत्या मलिक फिरोज ने की और स्वयं मतलब गद्दी पर बैठाया क्यूमर्स को और उसी को बताइए मार दिया है। आपकी मेहनत को सल्यूट, भरोसा कर सकते हैं हम पे, बहुत बहुत धन्यवाद। You are best teacher. Asha ji ज़्यादा सैड मत होइए, कोई बात नहीं सर, आप तो मेरे गुरु हो, क्या बात है, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। आज का सेशन लर्निंग के साथ साथ इमोशनल भी हो गया। जी जी बिल्कुल, कोई बात नहीं, होता रहता है, ये भी जरूरी है, इमोशन का जोड़ना भी बहुत ज़रूरी है। ये इमोशन ही तो हमें करते हैं, वरना हमें कौन जानता है, आपको कौन जानता है। कभी कभी मिले कभी इस दौर पे तो क्या होगा, वही तो चीज़ें होंगी, है ना। तो मलिक फिरोज ने इसकी हत्या कर दी और स्वयं जलालुद्दीन, ये जो था मलिक फिरोज, ये स्वयं जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के नाम से गद्दी पर बैठा। जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के नाम से गद्दी पर बैठा, खिलजी के नाम से गद्दी पर बैठा। जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के नाम से गद्दी पर बैठा है और इसने अपने नए वंश की स्थापना की, जिस वंश का नाम था खिलजी वंश। तो कल की क्लास हम जिसकी बात करेंगे वो हो जाएगा खिलजी वंश हो जाएगा। ठीक है भैया। और निराली जी कह रहे हैं कि आज का सेशन थोड़ा सा इमोशनल हो गया, ये बहुत ज़रूरी है, ध्यान रखिएगा। एक बहुत बड़े शायर हुए हैं, वो कहते हैं कि एक शायर का कहना है कि चिरागों को आंखों में महफूज रखना, चिरागों को आंखों में महफूज रखना, बड़ी दूर तक रात ही रात होगी। चिरागों को आंखों में महफूज रखना, बड़ी दूर तक रात ही रात होगी। मुसाफिर हो तुम भी, मुसाफिर हैं हम भी, जाने किस मोड़ पर मुलाकात होगी। पता नहीं कब मुलाकात हो जाए, इसलिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, जय हिंद, थैंक यू वेरी मच. कल एक नए टॉपिक के साथ में आपसे मुलाकात करेंगे, वो टॉपिक होगा हमारा खिलजी वंश। सेशन को शेयर कर दीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का इतना प्यार सम्मान देने के लिए। सर मेरा नहीं हुआ टेट में, हम सुपर टेट की तैयारी कर सकते हैं, बिल्कुल करिए, कोई दिक्कत नहीं। कल आप कमेंट करिएगा, कल मैं आपका जवाब देता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।